हल्की फुल्की भूख लगी हो या tea time snacks में कुछ healthy चटपटा स्वादिष्ट सा खाना हो या फिर बच्चों के टिफिन में कुछ डालना हो या कभी कभार ऐसा होता है घर पर हमारे पास कुछ मिक्सर नहीं होता है या फिर कोई मेहमान आ जाते हैं, फ्रेंड आ जाते हैं, तो आप एक cup गेहूं के आटे से इस नाश्ते को मिनटों में बनाकर तैयार कर सकते हो। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूं Sangeeta और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं आपके अपने रसोई में। आशा करती हूं आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। अच्छी लगे ना तो प्लीज़ इसे लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलेगा, जो भी आपके पास सोशल साइट है। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें चाहिए यहाँ पर गेहूं का आटा, क्योंकि हम healthy तरीके से बना रहे हैं तो गेहूं का आटा एक cup नॉर्मली गेहूं का आटा लेंगे। तो आप मैदा भी ले सकते हो, आधा मैदा आधा गेहूं का आटा भी ले सकते हो। अजवाइन डालेंगे, इसमें फ्लेवर भी अच्छा आता है, डाइजेशन में भी हेल्प करेगा। साथ ही में कलौंजी यानी कि mangrela जिसको हम बोलते हैं, इसको भी डालेंगे। और घी ले रहे हैं यहाँ पर, healthy तरीके से बना रहे हैं तो एक चम्मच यहाँ पर घी लेंगे। साथ ही में यहाँ पर नमक डालेंगे, आधी छोटी चम्मच के बराबर नमक ऐड करेंगे। और बढ़िया से इसको क्रम्बल करते हुए बढ़िया से आटे के साथ अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्सअप करेंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से आटे के साथ मिल जाए, बढ़िया से इसमें मोयन आ जाए। बस मोयन इस तरीके का होना चाहिए। यदि घी कम है तो थोड़ा सा और डाल दीजिएगा, तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पर। बस मुट्ठी बंद भी जाए, झट से टूट भी जाए। देखिए इस तरीके से होना चाहिए, ये बंद भी रहा है टूट भी रहा है। बस इतने हमने इसको यहाँ पर मिलाना है। अब थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और सॉफ्ट साइज़ का आटा लगाएंगे। इसका बाकी मिक्सरों की तरह ज़्यादा हार्ड आटा नहीं लगाना होता है, बाकी नॉर्मल हम डेली जो रूटीन में रहता है आटा लगाते हैं, सेम उसी तरीके से बढ़िया से इसको मसलते हैं जैसे हम आटा लगाते हैं। आटा लगाते टाइम भी हम यहाँ पर ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। और जब तक हम यहाँ पर चाय रखते हैं गैस पे, तब तक थोड़ा सा इसको थाली से या फिर प्लेट से ढककर रख देंगे। चाय रखेंगे उसके बाद तुरंत यहाँ पर आप तेल भी रख दीजिएगा एक तरफ, और फिर से इसको थोड़ा सा यदि सॉफ्ट नहीं हो रखा तो फिर से इसको अच्छे से मसल दीजिएगा। बस अब कुछ भी नहीं करना है, नॉर्मली इसके हम पेड़े बनाकर तैयार करेंगे। एक cup हमने यहाँ पर गेहूं का आटा लिया है, बाकी की नॉर्मली चीज़ें हमने इसमें फ्लेवर वगैरह दिया है, यानी कि मसाले डाले हैं। तो बस अब चार से पाँच आप बना दीजिएगा यहाँ पर ये लोइयाँ। अब हम इनको बेलेंगे, तो बेलने के लिए भी अपना चकला लेंगे और नॉर्मल रोटी से थोड़ी सी इसकी थिकनेस आप बड़ी रखिएगा, यानी कि इसका पेड़ा थोड़ा सा बड़ा बनाना है। और जितना हमारा चकला है ना, उस पर हम पहले तो पत्थर लगा लेंगे अच्छे से, क्योंकि हमने इसमें मोयन डाला, नॉर्मल भी हम इसको बेल सकते हैं बिना पत्थरन का भी, लेकिन पत्थरन के साथ ही बढ़िया सा अच्छा सा जैसे मर्जी वैसे ये बिल जाता है। अब जहाँ तक हमारा यहाँ पर चकला जा रहा है वहाँ तक हम इसको बेलेंगे। ना तो ज़्यादा पतला बेलना है, ना तो ज़्यादा इसकी थिकनेस मोटी रखनी है। बढ़िया से बेलते हैं जैसे उस तरीके से आप बेल दीजिएगा। दबाव हल्का सा बराबर से रखिएगा, गोल सी रोटी बेल के तैयार कर दीजिएगा, नहीं तो खुली सी जगह पे भी आप इसको बेल सकते हो। बस तो मैंने यहाँ पर इसको बेल के तैयार कर लिया है। इसमें डालेंगे हम देसी घी बढ़िया सा।
अच्छे से मिलाना है, हाथों से मिला लीजिएगा या फिर ब्रश की सहायता से यहाँ पर अच्छे से मिलना चाहिए ये। और इससे क्या होगा, घी लगाने से इसमें अच्छी सी यहाँ पर सॉफ्टनेस भी आएगी और लेयरें बहुत सारी बनेगी। साथ ही में ऊपर से थोड़ा सूखा आटा भी पूरे जहाँ तक हमने तेल फैलाया वहाँ तक हम सूखा आटा भी लगा लेते हैं। इससे क्या होगा, जब हम इसको बेलेंगे और रोल करेंगे ना, ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा, आसानी से यहाँ पर फोल्ड हो जाएगा। अब हम इसमें कुछ मसाले भी ऐड करेंगे तो थोड़ा सा हम chat masala ऐड करेंगे। chat masala डालने से तो बहुत अच्छा चटपटा भी बनता है, स्वादिष्ट भी बनता है। chat masala ना भी हो तो अपने घर की नॉर्मल थोड़ी सी चटनी होगी वो डाल सकते हो या फिर सॉस लगा सकते हो। वैसे भी हमने इसमें मसाले डाले हैं, नमक डाला है, ajwain डाली है, थोड़ी सी यहाँ पर mangrela भी डाली है। तो ऐसे आप कुछ भी डाल सकते हो। थोड़ी सी यहाँ पर मैं लाल मिर्च पाउडर डाली हूँ ताकि इसमें बढ़िया सा ये दिख भी जाए, थोड़ा सा चटपटा भी हो जाए। बस इतना ही डालना है, कुछ भी नहीं डालना है। अब क्या करना, हमने इसको फोल्ड करना है। फोल्ड करते टाइम आप इसको टाइटली हाथों से पकड़ें, दबाते ले जाएं। बस इसमें यही रहता है थोड़ा सा अच्छा सा इसमें, ताकि हवा ना भरे जब हम इसको कट करें। और जब हम इसको कट करेंगे साथ में हम इसको बेलेंगे और फ्राई करेंगे तो ये टूट जैसे जाते हैं। यदि इसमें हवा रहेगी तो इसकी ढेर सारी लेयरें बनती हैं, यानी कि परतें बनती हैं। अभी आप देखते जाएगा तो टाइट हाथों से आप इसको रोल करते ले जाइएगा ताकि इसमें हवा क्रिएट ना हो। हवा क्रिएट होगी तो जब हम इसकी यहाँ पर फ्राई करेंगे इसको तेल में जाके इसकी जो लेयरें बनेंगी वो खुल जाएंगी। इसकी लेयरें खुले ना, इसलिए हमने इसको टाइट हाथों से रोल करके ले जाना है। रोल करने के बाद भी इस तरीके से रोलिंग को फिर से आप हाथों से अच्छे से घुमा दीजिएगा ताकि अच्छे से ज्वाइंट हो जाए, मसाले भी मिल जाए बढ़िया से, अरे खुलेगा भी नहीं। बस इतना ही इसको हम रोल करेंगे। अब हम इसको यहाँ पर कट कर लेते हैं। नॉर्मल चाकू छुरी जो भी आपके पास है उसको ले लीजिएगा, एक एक इंच की दूरी पे इनको कट लगाना है। इससे ज़्यादा छोटे कट ना करें, ये छोटे छोटे बनते हैं, जल्दी ये फ्राई भी हो जाते हैं। तो हल्का से बेलन से या फिर हाथों से भी दबा सकते हो। बेलन से क्या होगा, ये जल्दी फ्राई भी हो जाएंगे और पतले बनते हैं और बहुत ज़्यादा एक साथ ही बनते हैं। तो दो तीन रोल आप बना दीजिएगा। यदि आपने तेल की मात्रा ज़्यादा रखी है तो आप इसको ज़्यादा मात्रा में भी बना सकते हो। कढ़ाई भर के आपने तेल रखा है यहाँ पर, तो आप इनको ज़्यादा मात्रा में फ्राई कर सकते हो। हमने इनको यहाँ पर बेल तो लिया है, तेल भी ऑलरेडी हमारे यहाँ पर गर्म हो रखा है। तो चलिए चलते हैं इनको फ्राई करने की प्रोसेस की तरफ। तेल बढ़िया सा गर्म है और एक एक करके अपने नाश्ता हम ते गरम तेल में डालते जाएंगे और उतने ही डालेंगे जितने की एक बार में आ जाएंगे। तो जितना भी आपने जो भी बर्तन में आप फ्राई करो जितने आ जाएंगे उतने आप डालें, एक्स्ट्रा ना डालें। बढ़िया से हल्का सा थोड़ा सा चम्मच से आप चला लें इधर उधर। तेल ऑलरेडी गर्म ही है और दो से तीन मिनट इसको एक तरफ से अच्छे से सिकने में लग जाता है। दो तीन मिनट एक साइड इसको सिकने में लग जाएगा, नहीं कि फ्राई करने में अपने आप ही पता चल जाता है। नीचे से इसमें बढ़िया सा कलर भी आ जाता है और ऊपर भी आने लगता है। अरे हल्के फुल्के हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा कुरकुरे हो जाते हैं, ऊपर आ जाते हैं। तो हमने क्या करना है, इनकी साइड चेंज कर लेनी है दो तीन मिनट बाद। दो तीन मिनट बाद फिर से आप इनको दूसरी तरफ भी अच्छे से फ्राई होने के लिए रख दीजिएगा।
यानी कि छः मिनट कुल इनको यहाँ पर फ्राई करने के लिए लग जाते हैं। तो ये ज़्यादा तेल यदि आपके पास यहाँ पर फ्राई करने के लिए रखा है तो यहाँ पर इसकी मात्रा ज़्यादा बढ़ा दीजिएगा, नहीं तो थोड़ा थोड़ा करके इनको आप फ्राई करें। चार से पाँच मिनट हो गए, हमने इनकी साइड भी चेंज कर ली। अब ये इसकी लेयरें क्या है दिखने लग गई हैं। तो देखिए इसकी लेयर कितनी बढ़िया सी दिख रही है, अच्छे से खुल भी रहे हैं ये। अरे बिल्कुल भी यहाँ पर ये खुल नहीं रहे हैं। तो यही है, अच्छे से आप इसको सेम तरीके से रोल कीजिएगा। रोल इसको टाइटली रोल करना है, तब आपके ये बिल्कुल नहीं खुलेंगे। बढ़िया से इसकी लेयरें भी दिखने लगती हैं। एक cup गेहूं के आटे से ढेर सारा आपका ये चाय के साथ का नाश्ता बन के तैयार हो जाएगा मसालों के साथ। चटपटा भी होता है, स्वादिष्ट और healthy भी है।
चार से छः मिनट हो गए हैं
और इसमें बढ़िया सा परतें भी दिखने लगी हैं, अच्छी सी लेयरें निकली हैं, कलर भी आया है, ये खस्ते भी हो रखे हैं, कुरकुरे भी हो गए हैं।
अब बारी
आती है इसको निकालने की, तो इनको हम निकाल लेते हैं। और यहाँ पर एक्स्ट्रा तेल इसका पहले तो आप इस तरीके से छन्नी में झाड़ दीजिएगा। और झाड़ने के बाद क्या करना है, एक टिश्यू पेपर या फिर आपके पास जो भी यहाँ पर नैपकिन पेपर है उसमें थोड़ी देर आप ज़रूर से इनको रखें। और ये हमारा ढेर सारा नाश्ता बन के तैयार हो गया है। जितना भी आपके पास है सेम तरीके से आप बनाकर तैयार कर सकते हो। अब बैच में बैच यहाँ पर बनाते जाएँ और इस तरीके से इनको टिश्यू पेपर पे निकालते जाएँ। मैंने ढेर सारे बनाए हैं और एक cup गेहूं के आटे से कितने सारे नाश्ता बन के तैयार हुआ है थाली भर के। तो इसमें लेयरें भी निकलती है, जल्दी बन के तैयार भी हो जाते हैं, समय नहीं लगता ज़्यादा। तो ना ये नमक पारा है ना तो ये mathri है। चाय के साथ खाने के लिए बहुत ही ज़्यादा healthy नाश्ता बन के तैयार हुआ है। चाय जब तक हमारी बनती है नाश्ता बन गया, चाय भी हम गर्मा गर्म इसके साथ इंजॉय करेंगे। जितना समय चाय बनने में लगता है उतने समय साथ में ये नाश्ता भी बन के तैयार हो जाता है। गेहूं के आटे का है, तो आप ज़रूर से इसको एक बार ट्राई कीजिएगा। मैं यहाँ पर आपको तोड़ के भी दिखा लेती हूँ। देखिए कितना क्रिस्पी बना है और अच्छे से टूट भी रहा है, मुंह में तो ये जल्दी चूर चूर हो जाता है। अब इससे ज़्यादा जल्दी बनने वाला और healthy नाश्ता तो चाय के साथ कोई हो ही नहीं सकता है ना। तो ज़रूर से इसे ट्राई कीजिएगा। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much friend.